आपका स्वागत है आज हम देखेंगे चैंफर क्या होता है और उसके कितने टाइप्स हैं इसके लिए हम एक जोमेट्री पहले एक जोमेट्री क्रिएट करते हैं एक पार्ट्स क्रिएट करते हैं हम एक पार्ट्स बनाते हैं टॉप प्लेन पे टॉप प्लेन सेलेक करें एक इसकेच लें एक रेक्टेंगल ड्रॉ करें ओरिजीन पॉइंट के पास से और एक बॉडी एक्स्टूड करें जितनी आपको हाइट है ओके बैक ग्राउंड चेंज कर लें परस्पेक्ट्व रखें इससे हमारी जोमेटरी रियल लगती है और कलर एक सेलेक कर लें आपको हमने यह कलर लिया है सिंबल कलर यह हमारा एक बॉडी है अब हम देखते हैं चैंफर क्या है और सी कितनी टाइप से तो फिलेट मेन्यू ओपन करें तो यहां आपको नीचे मिलेगा चैंफर चैंफर प इसके बाद आपको डिस्टन्स डिफाइंड करना होता है उसके बाद एंगल डिफाइंड करना होता है तो हमने डिस्टन्स डिफाइंड किया 10 mm डिग्री हमने 45 डिग्री या 60 डिग्री ले ली और एक एज सेलेक की तो यह देखिए यह हमारी एज जो है 60 डिग्री पे हो ग अब हम चाहें तो इसी राइट क्लिक करके एडित फीचर में जाहिए एंगल चाहे तो आप चेंज कर दें 45 डिगरी यह देखिया एंगल भी चेंज हो गया 45 डिगरी 10 mm सेलेक करें ओके तो यह था एंगल डिस्टेंस चैंफर मैन्यू ओपन करें चैंफर अब दूसरा ओप्षन है डिस्टेंस डिस्टेंस इसमें आपको दो डिस्टेंस सेलेक करने होंगे अगर आपने इक्वल को चेक किया तो सिर्फ एक ही पूछेगा अंचेक किया तो दो पूछेगा एक हमने 10 mm रखा एक 20 mm रखते हैं हमने ये line सेलेक की तो ये देखिए ये पीछे की line 20 है नीचे की line 10 है ये डिस्टेंस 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 अंगल है आप सेलेक करेंगे ये देखिए आप चाहें तो इसे edit करें आप यहाँ click कीजिए equal distance अब यह सिर्फ एक ही size दिखाएगा आपको आप चाहें तो इसे बढ़ा लें जितना चाहें 20 तो यह देखिए यह equal distance distance चैंफर है अब हम आखरी चैंफर देखते हैं चैंफर vertex vertex मतलब कोई भी एक point, coordinate point तो हम इसे लेंगे vertex हम equal distance नहीं रखेंगे, unequal रखेंगे तो यह देखिए 10, 20, 30 अब हमने यह एक select किया तो यह देखिए यह इस direction में 30, इस direction में 20 यह यहाँ 10 mm, यह यहाँ दिखा रहा है अब आप इसे click कीजिए तो यह हमारा chamfer तयार हो गया यह देखिए अब आप चाहें तो इसे फिर से edit कर सकते हैं यह हमने unequal distance लिया था हम चाहें तो equal पे click कर सकते हैं तो यह देखिए equal पे जैसे हमने click किया यह सब same distance पे हो गया आप चाहें तो बढ़ा लें ओके तो यह हमारा तीसरा chamfer था vertex chamfer उमीद है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा इससे share करना और like करना न भूलिए धन्यवाद